मद्प्रदेश में सियासी घमसान एक विधायक के एक पार्टी बदलने को लेकर शुरू हो गया है ब्रालपर जिले की नेपानगर विधानसबस सीट से कॉंग्रेस की विधायक सुमित्रा देवी द्वारा इस्तिफा दिये जाने के बाद अब तक उनका कोई बयान सामने नहीं आए है सूत्रों की माने तो वह जल्द भाजपा में शामिल हो सकती है इस पूरे ही मामले में नेपानगर से ही भाजपा की पूर्व विधायक रही और कॉंग्रेस के एडिटेट के सामने चुनाओ लड़ने वाली मंजु दादू का कहना है कि पार्टी ने अगर उन्हें भाजपा में शामिल किया तो वो उसका स्वागत करेंगी यहाँ अभी शोशल मीडिया और आपके न्यूस के द्वारा जानकारी मिली है कि उन्होंने सिपा दिया है लेकिन अभी तक फुरी जानकारी मुझे भी उपलबत नहीं हुपाई है कि क्यूं दिया है अभी में आधर्णिय सांसाथ मोदेची और प्रदेशिदीची से बात करूंगी क्यूं दिया है और जो भी जनकरे रहेंगे वो आप लोग तक तो पहुचे जाएगी बिलकु सागत है कोई दिकर नहीं है परिवार का सवाल है और पार्टी जो भी नहीं नहीं लेगी वो सर्व परी है और सर्व मनने है